नमस्कार बच्चों, मेरा नाम मीनाक्षी शर्मा है और मैं आपकी संस्कृत टीचर हूँ। कैसे हो आप सभी? आशा करती हूँ कि आप सभी घर में स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। आज मैं आपको आपकी पाठ्यपुस्तक रुचिरा प्रथमो भागे के सातवें पाठ बकस्य प्रतीकारः के अभ्यास प्रश्न करवाऊंगी। इसमें हमने क्या पढ़ा था बच्चों? एक बगुला और सियार वन में रहते हैं और दोनों दोस्त होते हैं। लेकिन सियार कैसा होता है? कुटिल बुद्धि वाला होता है, बुरे स्वभाव वाला। तो वो क्या करता है? बगुले को भोजन पे बुलाता है और थाली में भोजन परोसता है। और थाली में तो बगुला चोंच से खा नहीं सकता, तो वो केवल देखता रहता है और सार सियार सारा भोजन खा जाता है, सारी खीर खा जाता है। तो बगुला सोचता है, इसने जैसे मेरे साथ किया है मैं भी इसके साथ वैसा ही करूँगा। तो दूसरे दिन वो भी उसको खाने पे बुलाता है और सकरे मुंह वाले बर्तन में खीर परोसता है और वह बगुला तो चोंच से खा लेता है और सियार का मुंह उसमें नहीं जा पाता, वो केवल ईर्ष्या से देखता रहता है। इस प्रकार बगुले ने सियार से अपना बदला लिया। तो आज हम इसके क्या करेंगे? अभ्यास प्रश्न। तो अभ्यास प्रश्न का पहला प्रश्न है उच्चारणम कुरुत। इन ये कुछ शब्द दिए हुए हैं, हमें इसका उच्चारण करना है। तो मैंने इनके अर्थ भी लिख दिए हैं यहाँ। यत्र माने जहाँ, तत्र वहाँ, कुत्र कहाँ, अत्र यहाँ, अन्यत्र दूसरी जगह, यदा जब, तदा तब, कदा कब, एकदा एक बार, च और, अपि भी, अद्य आज, श्वः आने वाला कल, ह्यः बीता हुआ कल, प्रातः सुबह, अहर्निशम दिन रात, अधुना अब, एव ही, कुतः कहाँ, साय सायं सायंकाल या शाम। इसका दूसरा प्रश्न है मंजूषात उचितम अव्ययपदम चित्वा रिक्त स्थानम पूरयत। मंजूषा में कुछ अव्यय पद दिए हुए हैं, उनको चिनकर चुनकर खाली जगह भरनी है। जैसे पहला है भ्रमणम स्वास्थ्याय भवति, घूमना स्वास्थ्य के लिए होता है। कब घूमना अच्छा होता है? प्रातः। प्रातः भ्रमणम स्वास्थ्याय भवति, प्रातःकाल घूमना स्वास्थ्य के लिए अच्छा होता है। सर्वदा सत्यम वद, हमेशा सत्य बोलो। त्वं कदा मातुल गृहं गमिष्यसि, तुम अब कब अपने मामा के घर जाओगे? तुम कब मामा के घर जाओगे?
दिनेशः विद्यालयं गच्छति, अहम् अपि तेन सह गच्छामि। दिनेश विद्यालय जाता है, मैं भी उसके साथ जाता हूँ। अधुना विज्ञानस्य युगः अस्ति, अब विज्ञान का युग है। अद्य रविवासरः अस्ति, आज रविवार है। तीसरा प्रश्न है, अधोलिखितानां प्रश्नानाम् उत्तरं लिखत। नीचे लिखे हुए प्रश्नों के उत्तर लिखने हैं। तो मैंने आपको इसके क्वेश्चन के आगे ही लिख दिए हैं, इन्हें आप अपनी उत्तर पुस्तिका में कर लेना। पहला प्रश्न है, शृगालस्य मित्रम कः आसीत्? श्रृगाल का मित्र कौन था? तो क्या उत्तर क्या लिखेंगे? कौन था श्रृगाल का मित्र? बगुला। तो क्या आ जाएगा? कह की जगह बकह। शृगालस्य मित्रम बकह आसीत्, श्रृगाल का मित्र बगुला था। स्थालीतः कह भोजनम न अखादत। थाली में किसने भोजन नहीं खाया? किसने नहीं, कौन नहीं खा पाया था? बगुला। तो कह की जगह क्या आ जाएगा? बकह। स्थालीतः बकह भोजनम न अखादत। थाली में बगुला भोजन नहीं खा पाया। बकह शृगालाय भोजने किम अयच्छत? बगुले ने श्रृगाल के लिए भोजन में क्या दिया? क्या बनाया था उसने? क्षीरोदनम, खीर। तो उत्तर लिखेंगे किम की जगह क्या आ जाएगा? क्षीरोदनम। बाकी प्रश्न में से जैसे के जैसे ही आ जाएगा। बकह शृगालाय भोजने क्षीरोदनम अयच्छत। शृगालस्य स्वभावः कीदृशः भवति? श्रृगाल का स्वभाव कैसा था? कुटिल है। तो कीदृश की जगह आ जाएगा कुटिल है। बाकी प्रश्न में से वैसा का वैसा ही उतार लेंगे। शृगालस्य स्वभावः कुटिलः आसीत्। श्रृगाल का स्वभाव कुटिल था। चौथा प्रश्न है, पाठात् पदानि चित्वा अधोलिखितानां विलोम पदानि लिखत। पाठ में आए हुए इन पदों को चुनकर उनके नीचे लिखे हुए पदों को चुनकर उनके क्या करने? विलोम शब्द लिखने। जैसे शत्रु का क्या होगा विलोम? मित्रम, संस्कृत में लिखने। सुखदम, सुख देने वाला, तो दुखदम, दुख देने वाला। शत्रुता, मित्रता। अप्रसन्न है, प्रसन्न है। दुर्व्यवहार है, बुरा व्यवहार, तो दुर्व्यवहार का क्या हो जाएगा? सद्व्यवहार है, अच्छा व्यवहार। सायं, सायंकाल, तो इसका विलोम क्या होगा? प्रातः, प्रातःकाल। असमर्थ है, समर्थ है। पांचवा क्वेश्चन है, मंजूषात समुचित पदानि चित्वा कथां पूरयत। मंजूषा में दिए हुए उचित पदों को चुनकर कथा को पूरा कीजिए। इसमें कुछ शब्द दिए हुए हैं और इन्हें भरकर क्या करना है, ये कौवे वाली प्यासे कौवे की कहानी है, इसको हमें पूरा करना है।
एकदा एकः काकः पिपासितः आसीत्। एक बार एक कौवा प्यासा था, तो पहले में क्या आ जाएगा? पिपासित है। सह जलम पातुम इतस्ततः अभ्रमत। वह जल पीने के लिए इधर उधर घूमा। परम कुत्रापि जलम न प्राप्नोत्। पर कहीं भी जल को उसने नहीं पाया, कहीं भी जल उसे नहीं मिला। अंते सह एकम घटम अपश्यत। अंत में उसने एक घड़ा देखा। घटे स्वल्पम जलम आसीत। घड़े में बहुत कम पानी था। अतः सह जलम पातुम असमर्थ अभवत। अतः वह जल पीने में असमर्थ हुआ, क्योंकि उसमें क्या था? पानी बहुत कम था और उसकी चोंच पानी तक नहीं जा रही थी। सह एकम उपायम अचिंतयत। उसने एक उपाय सोचा। स पाषाणस्य खंडानी घटे अक्षिपत। उसने पत्थर के खंडों को, टुकड़ों को घड़े में फेंका। एवं क्रमेण घटस्य जलम उपरि आगच्छत। और इसी क्रम से घड़े का जल ऊपर आ गया। उसने क्या करा? छोटे छोटे कंकड़ इकट्ठे करे और उनको पानी में डाल दिया। और पानी में डालने से जल, पानी घड़े में जो थोड़ा पानी था ना, वो ऊपर आ गया। काकः जलम पीत्वा असंतुष्ट अभवत। कौवे ने जल पीकर, कौवा जल पीकर क्या हुआ? संतुष्ट हुआ। परिश्रमेण एवं एव कार्याणि सिद्ध्यन्ति नातु मनोरथैः। एव माने ही, परिश्रम से ही कार्य सिद्ध होते हैं, ना तो मनोरथ ही, केवल मन की इच्छा करने से नहीं। केवल उसने सोचा कि मुझे पानी पीना है तो ऐसे थोड़ी, उसने मेहनत करी, कंकड़ डाले तभी तो पानी ऊपर आया। तो परिश्रम से ही कार्य सिद्ध होते हैं, केवल मन की इच्छा करने से नहीं। अभी आप मेहनत नहीं करो, आप याद नहीं करोगे तो आप पास हो जाओगे क्या? केवल मन में सोच लो कि नहीं मुझे तो फर्स्ट आना है, तो मन में सोचने से थोड़ी होता है, उसके लिए आपको पढ़ना पड़ेगा, याद करना पड़ेगा। तो परिश्रम से ही कार्य सिद्ध होते हैं, केवल मनो मन की इच्छा करने से ही नहीं होते। तत्सम तत्सम शब्दान लिखत। यहाँ कुछ शब्द दिए हुए हैं, उनके हमें क्या लिखने हैं? संस्कृत रूप लिखने हैं। सियार, सियार का क्या होगा संस्कृत में? शृगाल है। कौवा का काक है। मक्खी मक्षिका, बंदर वानर, बगुला बक है, चोंच चंचु, नाक नासिका। बच्चों, इन प्रश्नोत्तरों को आप अपनी उत्तर पुस्तिका में करेंगे। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको नेक्स्ट चैप्टर पढ़ाऊंगी। धन्यवाद।